मोदी ने एक बात कही थी कुछ समय पहले कि 2047 आते आते हमारे दियेश को मिली आजादी को 100 साल पूरे हो जाएंगे तब तक हमें भारत को डेवलप कंट्री बनाना है अब इसके लिए ना सरकार एक डोकुमेंट त्यार करवा रही है पिछले दो साल से दिसंबर 2021 से उस का ग्रूप लगा हुए है जैसे पहले ग्रूप में तीन-चार सेकेटरी है उन्होंने एक सेक्टर पकड़ लिया फूर एक्जामपल एग्रिकल्चर फिर इसके बाद दो-तिन और भारत सरकार में सेकेटरी है उनको एक थीम दी गई है वेलफियर फिर एक और सेकेटरी का ग पूरे प्लान को इस साल के आंथ तक यहनी दिसंबर में यह जो पूरा प्लान है विजन इंडिया 2047 प्लान यह देश के सामने रखा जाएगा इसमें देखो बताया जाएगा कि कौन-कौन से सेक्टर में इंडिया लीड कर रहा होगा 2047 आते आते और इसके लिए क्या रिफ है अजय बंगा एपल के चीफ हैं टीम कुक इंडिया के इंडरिश्टलिस्ट हैं या फिर दूसे लीडर्स हैं उनको भी यह प्लान दिखाया जाएगा कि आप बताईए क्या आपको कोई ब्लाइंड स्पोर्ट दिख रहा है प्लान में कोई कमी है तो बताईए नितिया आय देह जैसे वियतनाम, साउथ अफरीका, ब्रजिल, मलेशिया, यह वो देह हैं जो मिडल इनकम ट्रैप में स्वस्ट गए क्या है ये middle income trap देखो जब कोई देश मेहनत करके low income से middle income की category में तो आ जाता है lower middle income की category में या फिर upper middle income की category में लेकिन यहाँ पर first के रह जाता है वो आगे high income की category में नहीं जा पाता आप बोलोगे ऐसा क्यूं होता है reasons कि अभी मैं आपको बताता हूँ जैसे देखो world bank की definition के अनुसार अगर किसी देश में per capita income आज के समय 1135 US dollar से कम है तो वो देश low income की category में आता है अगर income 1136 से लेके 445 के बीच में है तो वो देश low middle income की category में आता है अगर किसी देश की per capita income 4,466 से लेके 13,845 की बीच में है तो अपर middle income country और अगर per capita income 13,845 US dollar से ज़्यादा है तो वो देश high income country जैसे डवलब कंट्री हैं ये रोप वगरा हैं अब हम बात करते हैं क्यूं कुछ देश middle income trap में फसके रह जाते हैं सबसे पहला reason देखो कुछ देश ना समय रहते अपनी growth strategies को shift नहीं कर पाते हैं जैसे आपको example देता हूं Brazil South Africa ये देश हैं यहां पर न लोग का income level एकदम से बढ़ गया economy एकदम से मजबूत हुई लेकिन raw material को बेच के यहां पर एकदम से wealth आई थी अब raw material आपको पता है resource आपको पता है किसी भी देश में unlimited नहीं है resource और raw material को बेच कर दूसे देशों को कुछ समय के लिए तो पैसा कमाया जा सकता है लेकिन sustain नहीं किया जा सकता आपको समय रहते growth strategy को shift करना चाहिए थां जैसे productivity led growth आपको लानी चाहिए थी productivity led growth मतलब जैसे service sector है कि आपके यहां पे इतनी skilled जनता है वो काम कर रही है वो किसी भी फरम में company में productivity देती है उससे कमाई होती है और फिर आपकी जो growth है वो ज़्यादा हो रही है ऐसी strategy अपनानी चाहिए थी इन देशों को लेकिन यह नहीं अपनास के समय रहते एक और example आपको देता हूँ क्यों कुछ देश फस जाते हैं जैसे रेखो Latin American countries हैं अब यहां पर क्या है na boom and burst के cycle चलते हैं boom and burst कैसे चलते हैं जैसे यहां पर ना Latin American countries में for example ब्राजिल में Central Bank में ना Central Bank ने एकदम से loan बहुत सस्ता कर दिया interest rate बहुत आसान बना दिया loan मिलना एकदम से सस्ता हो गया loan मिलना जब सस्ता हो जाता है तो आपको पता है क्या होता है लोग loan लेते हैं नहीं बिजनस establish करते हैं economic activities ज्यादा होती है बट ये करने से एकदम से economic activities तो भड़ी boom तो आया लेकिन बाद में क्या हुआ कि loan वापस नहीं आए bank के पास में जैसे इंडिया में NPO हो जाता है आसान loan दे दिया गया था बिना income किसी चीज को गिरवी रखें बहुती सस्ता loan लेकिन वो loan बैंकों को वापस नहीं मिला इसलिए क्या हुआ business बंद होने start हो गए further loan मिला नहीं bank भी घटे में चलने लगे यानि stage आ गई burst की तो ये cycle चलते रहते हैं पहले interest rate को असान बनाया बूम आया एकदम से लेकिन loan वापस नहीं मिला बैंकों को तो बश्ट हो गया ये काफी समय तक चलता रहा चलता रहा तो ये देश middle income trap में फस गए कभी Europe की तरह high income category में आही नहीं पाए जबकि देखो कुछ देश ऐसे हैं for example जपान साउथ कोरिया वो तेजी से middle income trap से बाहर निकल गए और आज developed country में उनकी गिंती होती है high income category में वो आती हैं अब बात करते हैं इंडिया के लिए क्यूं कहा जा रहा है कि इंडिया middle income trap में ना फैस जाएं देखो कुछ चिंता की बाते हैं जैसे इंडिया में inequality काफी ज़्यादा है inequality की वज़े से होता क्या है जो बिल्कुल अमीर लोग है न लेडर में उनके पास तो बहुत wealth है लेकिन जो middle class के लोग हैं वो category expand नहीं हो पा रही है और जो गरीब लोग हैं वो गरीब हैं गरीब लोग इतनी demand generate नहीं करते असली जो demand generate है वो middle class के लोग के द्वरा की जाती है middle class के जो लोग है यही तो खर्चा करते है न ज्यादा लेकिन middle class की जो category है वो expand नहीं हो पा रही है इसकी वज़े से हमारे देश में प्राइवेट consumption कम है प्राइवेट कंजप्षन कम है प्राइवेट कंजप्षन बढ़ेगी तब ही तो जपान, साउथ कोरिया, इन्होंने सेक्टर्स आइडेंटिफाई कर लिये, कि यहाँ पे हमारी स्ट्रेंथ है, for example, electronics industry, जपान और साउथ कोरिया ने ये सेक्टर आइडेंटिफाई किये, अपना best इन्ही सेक्टर्स में दिया, जिनकी वज़े से बहुत ग्रोथ हाई इन देशों में, इंडिया को भी अपने सेक्टर्स आइडेंटिफाई कर लेने चाहिए, कि यहाँ हमारी स्ट्रेंथ इन सेक्टर्स में है, हम इन सेक्टर्स पर डबल डाउन करेंगे, हम इतना स्ट्रोंग होंगे इस सेक्टर में कि हम से आगे कोई नहीं निकल सकता, पूरा वर्ल्ड हम ही पर डिपेंड करेगा इस सेक्टर के लिए, ऐसे इंडिया को ना स्पेसलाइज सेक्टर्स को आइडेंटिफाई करके उन पर डबल डाउन करना होगा, फिर एक चिंता की बाद देखो ये भी है, कि इंडिया में आपको पता है, हम बार-बार बात करते हैं, स्किल्ड फोर्स की कमी है, अभी भी हेल्थ और एजुकेशन उतना अच्छा नहीं है जितना की होना चाहिए, कल हमने आर्टिकल डिसक्स किया था, ब्रेंड ड्रेंड इंडिया से बहुत ज़्यादा होता है, यहीं पर उपुचिनिटीज बैस्ट ब्रेंड के लिए अवेलेबल हो, ये सरकार इंशोर नहीं कर पाती, तमाम पर्यासों के बावजूद, इंफरस्ट्रेक्चर हमारे देश में इंप्रूव तो हुआ है, लेकिन अभी भी चाइना जैसे देशों के कम्तरीजन में बहुत वीक है, इंवेस्टमेंट जितनी आनी चाहिए, उतनी इंवेस्टमेंट नहीं आ पा रही है, विबिन जो सरकारे हैं, वो पॉपुलिष्ट गेम में फसी हुई है, कि जनता को फ्री पे फ्री दो, काईदे से देखो, इलेक्षन लड़ा जाना चाहिए, गवर्नेंस के अधार पे, कि हमने बढ़िया गवर्नेंस दी क्या आपने, लेकिन हमारे देश में विबिन पॉलिटिकल पार्टी इस क्या कर रही है, इस बात पर लड़ाई हो रही है कि फ्री जादा कौन देगा, हम इतना फ्री देंगे, हम आपकी पैंसन पांच जार बढ़ाएंगे, दूसरी पॉलिटिकल पार्टी बोलती है, साथ हजार देंगे, हम महिला हेड को दस हजार देंगे, फ्री के नाम पे इलेक्शन लड़ा जा रहा है, कौन कितना फ्री देगा, सोच के देखो, ये देश के लिए बहुत बड़े दुर्भाग्या की बात है, क्योंकि वही बात है, जो आपको भी पता है, काफी बार हम डिसकास कर चुके हैं, फ्री में देने के बजाए, उन्हें इतना capable बनाओ, कि वो economy में contribute करें, और सरकार के उपर dependent ना रहें, समझ गे, लेकिन उसके लिए चाहिए समय, political parties ये कर नहीं पाती, असली काम जो उन्हें करना चाहिए, इसलिए ये काम, ये वादा करना असान है, कि हाँ हम आपको free में देंगे, और actual में reforms लाना, infrastructure डवलप करना, वो उनको मुस्किल लगता है, लेकिन देश में infrastructure अगर डवलप करना हैं, लोगों को capable बनाना है, skills देनी हैं, तो फिर देखो, populist majors को कम करना होगा, तो ये सारे reasons हैं, जिसकी वज़े से, writer कहते हैं, और भी reasons तो काफी हैं, जिसे reforms नहीं आपा रहे हैं, labor reforms, agriculture reforms, नहीं आपा रहे हैं, जिस गती से आने चाहिए, ये भी एक डर है, जिसकी वज़े से, सारे reasons की वज़े से, कि India भी middle income trap में फसके रह जाएगा, निती आयोग इस खत्रे को मानता है, कि हाँ ये बहुत बड़ा खत्रा है, इसी लिए 10 अलग-अलग themes को identify करके, बताया गया है, कि इन sectors में, इन themes में हम ये ये reform लेके आएंगे, 2047 तक, राइटर कहते हैं, देखो अच्छी चीज है, planning करना तो बहुत ही अच्छी चीज है, लेकिन सरकार को न, black swan events के लिए तयार रहना चाहिए, black swan events, मतलब unpredictable events, for example, मैं आपको बताता हूँ, अभी जहां एक तरफ इंडिया सपने देख रहा था, इंडिया Middle East Europe कोरिडूर के, किसने सोचा था एकदम से युद्ध स्टार्ट हो जाएगा, इस्राइल और हमास के बीच में, किसने सोचा था, 1997 से पहले आप देखिए, एकदम से East Asian countries grow कर रहे थे, Thailand, Singapore वगरा, किसने सोचा था, एकदम से crisis आ जाएंगे, लेकिन Asian economies में crisis आ गए, तो ये है Black Swan events, जिनके बारे में पता नहीं होता, एकदम से आ जाते हैं, तो ऐसे events के लिए, इस plan में जगा होनी चाहिए, और समय समय पे इस plan को revisit किया जाए, कि अभी हम कितना आगे हैं, कहां पे हैं, सब कुछ SS होना चाहिए, समय समय पे, समझ गए, ठाकि plan को revise किया जाए, वैसे इस plan में ऐसी जगा होगी, ये जो plan, दो-तिन महिने में सरकार release करेगी न, इस में दो period में plan को divide किया गया है, एक 2030 तक, उसके बाद आने वाले 17 सालों के लिए, 2030 तक क्या लक्षे है, क्या action points है, वो बताया जाएगा, फिर 2030 के बाद, अगले 17 सालों में क्या action points है, क्या लक्षे है, क्या objectives है, वो भी बताया जाएगा अलग से, plan को दो parts में divide ही, इसलिए किया जा रहा है, ऐसा कुछ होना चाहिए, US dollars, per capita 17,650, फिर writer last में ये कहते हैं, देखो पहले 5 year plan हुआ करता था, उसको छोड़ दिया गया, आज के समय में, और अब ये 2047 वाला plan आएगा, तो भढ़िया है, देश को एक गती मिलेगी, कोई भी political party आए, इस plan पर stick रहना चाहिए, मतलब plan ऐसा हो, जो political parties पर depending ना करता हो, सत्ता में कौन है, जैसे FRBM Act है, वो बताता है कि fiscal deficit कितना हो सकता है, तो ऐसा ही कुछ ये plan होना चाहिए, कि फरक ना पड़े कौन सत्ता में है, Congress है या बिजेपी है, और micro management ना हो, economy का जो tiers 3 bodies है, जैसे panchayet है, urban local bodies है, state governments है, उनको भी empower किया जाए, वो भी सामिल हो, इस plan की implementation में, और एक चीज़, एक target रखा गया है, 2030 से लेके 2047 के बीच, इंडिया की growth rate रहेगी, economy की 9%, बहुत loudable है ये target, लेकिन plan B, alternative scenario, इसके लिए भी जगाए होनी चाहिए, plan में, vision document में, तो ये पूरा article हमने discuss किया,